तो दोस्तो केसे हो आप आज हम बात करने हो लाए किया लाइट क्रीम के बारे में गाइस जो की वोन कमपरी से रिलेटिड है तो दोस्तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप हमारी चैनल बनाए नहीं हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें तो दोस्तो चलिए वीडियो स् इनके फेस पर यानि की चहरे पर दाने निकले है तो उन में ये काफी अच्छी चीज है दोस्तों आप इसे आसानी से यूज कर सकते हो नमबर दोस्तों चहरे पर अथ्वा तवचा पर केसे भी पुराने से पुराने निसान हो तो आप स्क्रीम को यूज कर सकते है 3. अगर आपके चहरे पर कील मोहशे वे मोहशों के छोटे छोटे गड़े हो तो आप स्क्रीम को यूज कर सकते है 4. अगर आपके चहरे पर पिंपल हो या पिंपल के पुराने से पुराने निसान हो तो आप स्क्रीम को यूज कर सकते है दोस्तो नमबर फाइव दोस्तों आपने देखा होगा देर रात जागने से आँखों के नीचे काले गहरे हो जाते हैं जिनको हम डार्क सरकल्स बोलते हैं तो दोस्तों आप इस क्रीम को आसानी से यूज कर सकते हो नमबर फाइव दोस्तों अगर आप तेज धूप में जाने से डडरते हो जिससे की तेज धूप के कारण तवचा काली पड़ गई हो तो आप इस क्रीम को यूज कर सकते हो नमबर एट दोस्तों आपने देखा होगा कि डिलेवरी के बाद पेट पर निशान हो जाते है गाइज आप इसमें भी इसे यूज कर सकते हो तो दोस्तों अब मैं आपको बता देता हूँ परियोग विदी यानि कि इसको इसको इस्तेमाल करने का तरीका दोस्तों इस क्रीम को आपको रात में चहरे पर अत्वा पर भावी तवचा पर एक मिनट तक अच्छे से मसाज़ करें और पूरी रात लगी रहने दे दोस्तों क्रीम लगाने के बाद शहरे को गर्मी धूप हिट आदी से बचाओ रखना है आपको यानि कि आपको गर्मी में नहीं जाना है दूप में नहीं जाना है इस क्रीम को लगाने के बाद तो दोस्तो अब हम बात कर लेते हैं इसके साइड इफेक्ट के बारे में यानि कि इसके नुकसान के बारे में बाजी बाजी बार किसी को सूट ना करे तो ये देखने को हमें मिल सकता है स्कीन, ड्राइ, स्कीन, अलर्जी, स्कीन, डैडरेंज दोस्तो अगर आपको ये टूब सूट ना आए तो बिल्कुल घबराए नहीं इस क्रीम को यूज़ करना बंद कर दे और डोक्टर से कॉंटेक्ट करे उम्मीद करता हूँ दोस्तो अब आप समझ गए होगे तो दोस्तो ये टी क्यार लाइट की पूरी जानकारी दोस्तो अगर आप हमारे चैनल पनाए नहीं हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को जादे से जादे शेयर करना है ताकि दूसरे लोगों को भी क्यार लाइट कीरीम के बारे में पता चल सके ठैंक्यू धन्यवाद